एक पुलिस ओफिसर को रात का कुछ याद नहीं रहता और रात में ही उसके लिवास के मर्डर हो रहे है हलो फ्रेंड्स आज के हमारे मूवी ट्विस्टेड 2014 की एक थिलर मिस्टी है अभी मैंने जो स्टोरी राइन बताई ये मूवी उससे भी इंटरस्टिंग है एक्च्वल किलर कौन है ये जानने के लिए इस वीडियो को लास्त तक देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छ लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दिजेगा मैं कमेंट को रिपलाय देने की जरूर कोशिश करूँगा मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते है हमारी मेन केरेक्टर को एक आदमी ने चाको लगाया है वो उसे कहता है मैं तुमारा हार्ट महसूस कर सकता हो मुझे लगता है कि तुम प्यार में हो ये कहिकर उसे टच कर रहा था तब उसने रियलाईज किया कि जेसिका के पास एक गन है जेसिका जल्दी से उसे पटकती है और सब सिचुएशन अपने कंट्रोल में ले लेती है हमारी जेसिका एक पुलिस ओफिसर है उसने जल्दी से अपने बैक आप को बुला लिया वो गोसे में थी तो इस आदमी को सर पर लाद मार दिया जिस केस में इस आदमी को उसने पकड़ा ये बहुत ही बड़ा केस था इस वज़े से आज उसे प्रमोशन मिल गया ये एक नॉर्मर पुलिस ओफिसर से एक होमेसाइट डिरेक्टिव बन चुकी है एक बार में इसी के पार्टि अपने सब कलिक्स को दे रही थी जेसिगा के पुराने पार्टनर का नाम विलसन था विलसन उसे कहता है अब तुम्हारा प्रमोशन हो गया पर फिर भी तुम्हें कोई भी हेल्प चाहिए तो हमेशा मैं तुम्हारे लिए बहार रहूंगा तुम मुझे पर ट्रस कर सकती हो तुम जाने के बाद उसे मिस करने वाला है ये दोनों जब बात कर रहे थे तब ही जैसिका के पास हमारा और एक मेंन क्यारेक्टर जिसका नाम है माइक ये आकर ड्रिंग करता है जैसिका उसमें इंट्रेस्टेट थी उसे बात करते है बुछते हैं तुम किस डिपार्मेंट से हो माइक इस पर उसे कुछ भी नहीं बोलता माइक सिक्रेटिव है तो जैसिका ज्यादा इंट्रेस्ट नहीं दिखाती इसी पार्टी में जैसिका का एक्स बॉइफेंट जिसका नामे चीमी ये भी आया हुआ था उसे लगता है कि कमिशनर जैसिका की कार्डियन थे तो इसी वज़े से उसे प्रमोशन मिला कमिशनर भी इस पार्टी में आ चुके थे और ये बात उन्होंने सुन ली वो जिमी के पास आये उन्होंने कहा तुमारे पीछे एक आदमी बेटा है मुझे उसका डिस्क्रिप्शन दो अगर एक अच्छा डिरेक्ट्व बनना है तो आस पास की पूरी सिच्वेशन आपको पता होनी चाहिए जीमी कुछ भी बता नहीं पाता फिर कमिशनर जैसिका से पोछते जैसिका को उस आदमी का हाइट वेट इन सब के बारे में आईडिया था उसी ये तक पता था कि आदमी कैश देकर ड्रिंग पी रहा है जैसिका एक बहुत ही सिंसिर और क्रेडिवर्ड डिरेक्ट्व है हमारे कमिशनर का नाम है जॉन जॉन जैसिका से कहते हैं मेरे आफिस में चलो आज जॉन जैसिका से बहुत ही गुस्सा है कहते हैं आज तुमने बहुत गलती की थी सस्पेक के साथ तुम अकिली गई थी तुम्हें इसके लिए जॉब से निकाल देना चाहिए था और अब तुम्हें प्रोमोशन मिला है तो अपना जॉब सिंसेरली करना चाहिए जैसिका जब छोटी थी तब है उसकी मदर और फादर की डेथ हो गई थी उसके बाद जॉब जॉन नहीं उसे बड़ा किया वो अब डिरेक्ट्टू बन चुकी है तो आज वो बहुत प्राउट थे इसके बाद जैसिका बार में एक रैंडम आदमी के साथ मिलती है उसके साथ इंटिमेट हो जाती है घर आने के बाद उसने फादर की डेथ की फाइस देखी यहाँ समय पता जलता है उसके फादर ने सुसाइड की थी यह देखकर बहुत ही सैड थी इसके बाद नेक्स डे जैसिका को साइकलोजिस्ट के पास जाना पड़ा उसका प्रमोशन हो चुका है तो उसे मेंडेटरी अपनी मेंडल हेल्थ का खैल रखना पड़ेगा डॉक्टर उसे क्वेशन पोच रहे थे और कहती है कि मैं पर्फेक्ली फाइन हूँ उससे अगर कोई स्टेस आता है तो यह निकालने के लिए उसने सेल प्रोटेक्शन का क्लास जॉइन किया है जब जैसिका फर्स टाइम अपने ओफिस में आई तो सब लोग उसे कॉंगरेचुरेट करते है तो सबराइस थी कि जिसने बार में उससे बात नहीं की थी वही माइक उसका पार्टनर है ओफिस में उसका कलिक डिल यह उससे बात करता है और कहता है जिसको तुमने पकड़ा एक बड़े केस का सस्पेक्ट था तुमने सब कुछ गड़वड़ कर दी जैसिका ने अपना जॉब शुरू भी नहीं किया तब तक उसका एनिमी बन गया जिस कल्परिट को जैसिका ने मूँपर मारा था उसने अपना लॉयर अब बुलाया हुआ है उसके कहता है जो उसने किया वो बहुत गलत किया मुझे धोके से वहाँ वो लेकर गई थी मुझ पर हमला किया इस कल्परिट का लॉयर एक बहुत बड़ा लॉयर है इसका नाव में रे रे कहता है कि उसमें जो किया इसके लिए उसे भूगतना पड़ेगा मीटिंग के बाद रे जैसिका और माइक से मिलता है माइक कहता है तुम उसे रिप्रेजेंट क्यों कर रहे हो तुम तो हमेशा जस्टेस को लेकर बहुत ही सिंसियर थे रे कहता है उसके फादर बहुत इंफ्लूइंशल है और मेरे साथ गॉल्फ खेलते है तो उन्हें मैं हेल्प कर रहा हूँ माइक के या से जाने के बाद वो जैसिका से बात करता है नहीं पता चला इन दोनों में रिलेशन्शिप हुआ करती थे रेनी जैसिका को संडे पर अपने घर पर बुलाया इस केज को डिसकस करने वाला है जैसिका ने उसे मारा था यह प्रॉल्म ना हो जाए तो जान से ओबिनियन मांगने के लिए वो आई हुई थे जान कहते हैं तुम्हें कोई भी प्रॉल्म नहीं होगा तुमने जो स्टोरी बताई है कि वो तुम पर अटैक कर रहा था सिर्फ यही स्टोरी कोर्ट में बता देना नेक सिन में वो फिर से साइकोलोजिस के पास थे साइकोलोजिस कहता है तुम्हारे मदर और फादर के बारे में हम बात करते हैं वो कहती कि उनके बारे में क्यों बात करनी है साइकोलोजिस कहता है तुम्हारे एंगर इशूज शायद उस वज़े से है जैसे का कहती है मुझे कोई भी एंगर इशुस नहीं है ये बताते बताते बहुत ही गुसा हो गई थी आज रात घर आने के बाद भी वो फेसे अपने फादर के क्राइम सीन के फोटोस देखती है ये देखते हो को ड्रिंक करकर रो रही थी वो अपने पैरन्स को बहुत मिस करते है थोड़ी दर में उसे माइक का कॉल आया उन्हें सीशोर के पास एक डेट बाड़ी मिली है उन्होंने डिसकस करकर डिसाइड किया कि उन्हें सीशोर का बड़ा राउंड लगाना चाहिए डेट बाड़ी के हाथ पर एक सीगरेट का बन नोटिस करते है इस बाड़ी के चेहरे को जैसिका ने जब सही से देखा तब रियलाइस किया जिस स्टेंजर के साथ वो इंटिमेट हुई थी यह उसी की डेट बाड़ी है इसके बारे में अपने बार्टनर को बता देती है यह उसे कैसे जानते थी जब यह उसके कलीक को बता चला तो उसे जज़ करते है इस पर वो गुस्सा थी अगले दिन माइक और जैसिका पूरे शोर की चक्कर लगा रहे थे माइक को से कहता है यहाँ पर बहुत सरे प्लेसे से जहाँ पर आप कुछ न कुछ तो हाइड कर सकते हो माइक एक्चुली इसी शोर के पास रहता है तो उसे सब कुछ पता था माइक ने डेड बॉडी पर सैंड देखी थी तो किनारे पर आया माइक को लगा कि शायद यहाँ पर मर्डर हुआ होगा जेसिका को याद आया कि उस राद वो और वो स्टेंजर यह दोन यहाँ भी इंटिमेट हुए थे अगली दिन इस केस पर ओफिस में डिसकेशन चल रहा था जेसिका को लगा कि एक सिरियल गिलर का काम है इस पर सब लोग बहुत अस्ते है कोई भी उसे सिरियसली नहीं लेता राद में माइक और जेसिका बार में आये हुए थे यहाँ पर जेसिका का एक्स बॉइफरेंड जिमी उसे स्टॉक कर रहा था जेसिका के कहने पर माइक उसे दूर रहने की धमकी देता है बार में ड्रिंक करने के बावजुद जेसिका घर आकर फिल से ड्रिंक करती है वो पास आउट हो चुकी थी सुबह उसे माइक का कॉल आया और उन्हें और एक डेट बॉड़ी मिली है इस तरीके से लास डेट बॉड़ी थी उसी टाइब का सिगरेट बन इस विक्टिम के हाथ पर भी है इससे कन्फर्म हो गया कि एक सिरिल किलर का काम है जेसिका के बास कहते हैं तुम्हारा अंदाज़ा सही था तुम अच्छा काम कर रही हो पर जेसिका टेंशन में थी इस विक्टिम के साथ भी हो इंटिमेट हुई है नेकसे नमें हम देखते हैं फॉरेंशिक्स की लेड़ी इस लास को देख रही थी लास की एर पर उसे एक अलग आदमी का बलर्ड मिला और शायद किलर पकड़ा जा सकता है इस बलड को एनलाइस करकर इसका रिजल्ट आने में ज़रा टाइम लगेगा अगली दिन साइकोलोजिस्ट के पास जेसिका बहुत ही टेंशन में थी साइकोलोजिस्ट कहते हैं तुम्हें अपने मदर और फादर की फिलिंस को कंफरेंट करना चाहिए जेसिका कहती है वैसा कुछ भी नहीं है उसने बता दिया कि जिनकी भी किलिंग सो रही है उनके सब के साथ में सोई हुई हो ये बात उसने अपने पार्टनर को भी बता ही नहीं साइकोलोजिस्ट ने कहा तुम्हें बात बता देनी चाहिए शारे तुम डेंजर में हो सकती हो जेसिका जब पार्किंग लॉट में थी तो उसके उसके काड़ी की कीज नीची गिर गई उसके पीछे कोई आया जिससे वो बहुत डर गई थी ये साइकोलोजिस्ट ही थे वो आज राज जॉन से मिलने के लिए आई कहती कि मेरे फादर में कोई भी साइंस नहीं थे को सुसाइड करेंगे ऐसे अचानक वो सुसाइड कैसे कर सकते है जॉन कहता है तुमारी मदर से बहुत प्यार करते थे उसके जाने के बाद वो बहुत इखम में थे इसलिए उन्होंने सुसाइड की थी तुम इन बातों पर जादा सोचो मत अपने जॉब पर कॉंसेंडरेट करो अगली दिन सब डिरेक्ट्व मिलकर केस पर डिसकस कर रहे थे यहाँ पर जेसिका का कली जिसका नामे डेल इसाब से बात करता है कहता है हमें तो जेसिका पर शक करना चाहिए वो फर्स विक्टिम के साथ सोई हुई थी शाहे सेकंड के साथ भी सोई हुई है वो मजाग कर रहा था पर जेसिका को बहुत ज़्यादा गुस्ता आ गया वो जोर से उसकी कमर पर लाद मारती है माईक उसे शान्त करकर एक जगा पर लेकर आता है जेसिका कहती है कि वो जो बोल रहा था ये सच है माईक इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया कहता है मैं तुम्हारा पार्टनर हो तो ये मुझे सब कुछ चीजे बतानी चाहिए ये बात उन्होंने उनके बॉस से कही और कमिशनर के पास आकर ही डिसकस करते है कमिशनर जोन ने कहा कि हमें जेसिका को केस पर रखना कंटिनु करना चाहिए ये सब मर्डर की लिंक उससे ही है जेसिका की वज़े से हमें अच्छे क्लिव मिल सकते है जोन को बता था कि जेसिका ने अपने कलिक को मारा इसे वो बहुत ही गुसा था उसे वो बहुत डाटता है जेसिका कहती है कि मैं अपना ख्याल रख सकती हूँ जॉन कहता है तुम्हारे आसपास के लोग मरते क्यों रहते हैं इसके बाद जेसिका और माइक जो भी विक्टिम्स थे इनका बैगराउंट चेक कर रहे थे बस विक्टिम्स जिस बार में जाता था उस बार में हो गए बहुत बार रेंडर कहता है लास्ट टाइम उसे उसने जेसिका के साथ ही देखा था यो उसके घर पर आए जहाब और विक्टिम्स के लाइन लेड़ी कहती है कि जब लास्ट टाइम मैंने उसे देखा था वो तुम्हारे साथ ही था इनके सारे एफर्स वेस्ट जा रहे है रात में जब जेसिका घर पर आई तो उसका एक्स बॉइफ्रेंट जिम्मी ओल्लिटी उसके घर में बेटा हुआ था उसके पास आकर उसे किस करने लगता है वो उसे मिस करता है तो उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था जेसिका उसे मना कर रही थी पर वो मानता नहीं जेसिका के पास एक छोटा सा वोडन वेपन है जिससे उसे इंजोर कर देती है जिमी इसे बहुत गुसा हो गया उसे साइकोबैट बुलाकर वहाँ से चला जाता है अगली दिन वो एक कल्प्रिट से मिलने के लिए आए यह वही है जिसे हमने मुवी के फर्स में देखा था वो जैसिका से कहता है तुमें और मुझ में जादा कुछ भी फर्क नहीं है तुमें भी कभी-कभी लगता है किसी का मर्डर करना चाहिए जैसिका फिर से अपने ओफिस में जब काम कर रही थी तो उसका कलिक डेल उसके पास आकर उसे चिटाता है उसने उसे हाथ लगाया कहा कि अब तुमें लग रहा होगा कि मुझे मारना चाहिए जैसिका उसे मारना तो चाहती थी पर कंट्रोल कर लिया उसे लगा कि डेल को इस केस के बारे में इतना बता है तो माइक नहीं उसे बताया होगा माइक पर गुसा होकर उसके घर पर आती है उसने उसे confirm किया माइक कहता है कि मैं तुम्हारा partner हूँ इस तरह की चीज़े में तुम्हारे साथ नहीं कर सकता तुम्हें मुझे पर trust करना चाहिए जेसिका शान्त हुई वो इस case पर वो discuss कर रहे थे माइक उसके लिए dinner बनाता है कहता है जिस तरीके से तुम food enjoy करते हो मुझे बहुत अच्छा लगता है ये दोनों एक दूसरे के करीब आ गए थे किस करने लग गए जेसिका को लगा कि ये गलत है और उसने अपने आप पर control कर लिया घर आने के बाद जेसिका को full मिले थे ये उसी lawyer के है जिससे हो कल मिलने वाली है आज रात भी ट्रंक होकर वो बेहोश हो गई थी सुबह जब वो lawyer के पास गई तो directly lawyer की body ही उसी मिली सब पुलिस वेगरा को बुलाने के बाद जेसिका से question किये जाते है जेसिका का boss जोन से कहता है कि अब उसे इस case से निकाल देना चाहिए शायद वो murderer हो सकती है जोन कहता है उसके खिलाफ हमारे पास कोई भी सबूत नहीं है जो उसका first homicide case है अगर उसे निकाल दिया गया तो उसका career खतम हो जाएगा जेसिका जब अपने psychologist के पास आई तो बहुत ही ज़ादा confused है उसे पता नहीं क्या उसने सर्षमुश में murder किये भी है या नहीं जेसिका हर राट drunk हो जाती है तो रात में क्या होता है उसे पता नहीं होता उसे लगता है कि violent है किसी की जान वो ले सकती है तो यही confirm करने के लिए उसने अपना blood lab में दिया उसने murderer के blood से इसे match करने के लिए कहा हमेशा जेसिका को अब लग रहा है कि उसका कोई ना कोई तो पीछा कर रहा है यह किसी को भी notice नहीं कर पाती रात में उसके घर पर नौक आई तो डर चुकी थी उसने उपन किया तो यह माईक ही था माईक उसे कहता है मुझे भी लगता है मेरा कोई पीछा कर रहा है जेसिका बहुत ही डर चुकी थी उसने माईक पर गन लगाई माईक उसे गन ले लेता है और उससे कहता है कि शान्त हो जाओ उसने उसे किस कर लिया जैसिका डर रही थी उसने कहा जिसे भी मैं किस करती हूँ उसका murder हो जाता है माई कहता है कि मैं कही भी नहीं जा रहा उसने जैसिका को सुला दिया और यही बर वो रात बर सिक्रेट पी रहा था अगली दिन जॉन जेसिका को अपने office में बुलाते है जेसिका के पीछे एक board था उसे बुच्टे मुझे बता कि इस board पर लिखा हुआ क्या है इस बार जेसिका सही से concentrated नहीं थे वो disturbed थी तो रोने लग गे जॉन उसे सहार देते है कहते हैं तुम्हें अपना जॉब सही से करना है इस तरीके से डरो मत जैसिका जब घर पर आई तो जिम्मी फिर से उसके घर में था फिर से उसे जबरदस्ति करने लग या इस बार वो मानने वाला नहीं था तो जैसिका ने अपने रूम में जाकर डोर लॉक कर लिया वो काज जाता है कि मर्डर तुमने किये थे वो डिस्टाब होके रोने लगती है कहती कि मुझे कुछ भी पता नहीं है उसे जेल में डाल दिया गया उसका साइकलोजिस उससे बात करने के लिए आया हुआ था तब जॉन वहाँ पर पहुचा जॉन जैसिका से कहता है कल राद तुमा सब कुछ रूटीन पता है तुमारे घर का उसे एकसेस है जैसिका की मैंड में एक याद में आया उसका पार्टनर माइक माइक को लेकर वो सस्पीचेस थी ही और वो सिगरेट भी पीता है जिस राज जैसिका माइक से मिली थी उसके बाद ही उसके आसपास मर्डर होना स्टा माइक ने ड्रिंग किया, जॉन कहता है तुम हमेशा जेसिका की ड्रिंग में कुछ ना कुछ तुम मिलाया करते थे, जॉन ने माइक के ड्रॉज चेक किये तो इसमें ड्रग था, माइक कहता है कि मेरा नहीं है, मुझे फसाय जा रहा है, जिस छोटे से लकडी के वेपन से में जॉन ने माइक के ड्रिंग में भी ड्रग मिला दिया था, तो अनकॉंशेस हो गया, जॉन जेसिका से कहता है, हमें अब इसे सजा देनी चाहिए, ये केस कोड में जाएगा, वे इसे बेल मिलेगी, इन सब चीजों पर वो भिलीव नहीं करता, जॉन और जेसिका ये घर म जेसिका रियलाइस करती है, इसी तरीके का क्राइम सिन, उसके फादर के सुसाइड में भी था, यानि कि जॉन ने उसके फादर को भी मार डाला था, जेसिका ने अपनी गन निकाली, उसे अरिस्ट करने वाली थी, जॉन उसे समझाने की कोशिश करता है, पर वो समझ नहीं वो कहता है, तुम्हें भी तुम्हारे फादर की तरह ही गुसा है, मैंने उसे बताया था, जिसके वाइब उस पर चीट कर रही है, पर वो माना नहीं, उन दोन में जगड़ा हुआ, और जेसिका के फादर बहुत डिस्टब्ट है, इसी वज़े से जॉन ने जेसिका के अपने हर विक्टिम को बर्न देता है, उसी तरीके से, जॉन ने माइक के हाथ पर सिगरेट बर्न दिया, जैसे का वहाँ पहुँची, उसने यह सब देख लिया, वो कहती है, तुम ही मर्डरर हो, तुमने यह सब किया क्यों, जॉन कहता है, तुम्हारी मदर को एक बिमारी वो कभी भी उसके हजबन से फेट फूल नहीं थी, मैं उससे प्यार करता था, पर वो मानी नहीं, इसलिए मैंने उसे मार दिया, तुम्हें भी वही बिमारी है, तुम किसी के साथ भी इंटिमेट होती रहती हो, मैंने हर एक को मार कर, यह क्योर करना चाहा, जॉन कहता है, त सारे पुलिस को लेकर वो यहां आ रहे थे, जॉन जैसिका से कहता है, मैं तुम्हें और एक लास्ट बास सिखाना चाहता हो, आप जो भी करते हो, कभी भी उसमें कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, जॉन अब मारने वाला था, तो जैसिका उसे शूट कर देती है, जॉ उसे सौरी कहा, मैं भी उसे माफ कर देता है, इसी मुवेंट पर इस मुवी का एंड हो जाता है, अगर आप को एं मर्डर मिस्टी पसन आई, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, यह बहुत सारी मुवीज लेकर आद रहत हो, तो प्लीज इस चानल को सब्सक्र हम फिर से मिलेंगे और एक निमुवी के साथ, तब तक लिए थैंक्यू, और आप अपने आपका खैल रखिये